हेलो एवरिवन कैसे हैं आप मैं अनुछ कुमार सिंग फिक्षा धाम से आज की वीडियो जो है वो है इनकम टेक्स बीकों प्रोग्राम वाले स्टूडेंट के लिए और ये स्टूडेंट के लिए है पास्ट अगर मैं बात करूँ तो आपके पास एक्जेक्टली टेन डेज बचे हुएं दस दिन है और I am sure के बहुत सारे स्टूडेंट होंगे जो कि किसी ना किसी रीजन्स की वज़े से अभी तक स्टूडी स्टार्ट नहीं करा होगा लेकिन लास्ट टाइम पे वो ये सोच लेते हैं कि इस सेमेस्टर को हम आगे इस वार पेपर नहीं देंगे इस सेमेस्टर को हम आगे दे देते हैं सेमेस्टर पांच में जाके बट पहले ही सेमेस्टर पांच में आपका बड़न जादा होता है तो मैं उन्हीं बच्चों को एक बताना चाहूँगा क्योंकि बैक रिकॉर्ड भी आप देखिए फानेशल मेनेजमेंट बैक रिकॉर्ड की हम बात करें तो फानेशल मेनेजमेंट में भी दस दिन के अंदर बच्चों ने बहुत ही अच्छे तरीके से एक्जाम तैयारी भी हो गई थी और दिया भी था आप जो है वो देख सकते हैं बच्चों के क्या कमेंट्स हैं वो सारे कमेंट्स में भी आप जाके इजीली देख सकते हैं कमेंट्स सामने आपको वीव हो रहा होगा चलिए सर तो अब हम आगे चलते हैं और आगे अब income tax का क्या strategy होना चाहिए main सबसे बड़ा सबसे पहले ये सोचना होगा जो हमारा syllabus है उस पूरे syllabus में से paper नहीं आता तो पहले उन चीजों को निकाल के बिल्कुल बहार कर देना चाहिए हमें जिसमें से exam नहीं आता है ठीक है चलिए ध्यान से समझेंगे और days के हिसाब से समझेंगे हम ठीक है और कैसे करना है वो सारी चीजों को focus करेंगे हमारे 5 unit है total जिसमें से unit 1 है introduction का सबसे बड़ी दिक्कत ये होती है कि हम student unit 1 को पढ़ते हैं और पढ़ते पढ़ते unit 1 ही DU के side पे से जो study आपका था जो उनका slavers था वो सीधा मैंने paste किया हुआ है सीधी सी बात है इस slavers में से क्या क्या चीज़े हमें करना चाहिए क्या चीज़े cut जाएंगी वो चीज़े आप देखके चलिए हमें क्या करना चाहिए agriculture income इसके बाद हमें करना चाहिए sir person इसके बाद हमें करना चाहिए ssc इसके बाद हमें करना चाहिए assessment year इसके बाद हमें करना चाहिए previous year sir gross total income का कोई काम नहीं मैं cut लगाता जा रहा हूँ total income का कोई काम नहीं cut लगाता जा रहा हूँ maximum marginal rate का कोई काम नहीं है cut लगाता जा रहा हूँ तो जिस पर मैं cut लगा रहा हूँ मैं सीधा cut लगा देता हूँ तो आप सब देखेंगे ने तो आप भी कर लें क्योंकि इससे examiner के पास option नहीं है इसमें से पूछने का सर permanent account number किसी काम का नहीं है pen number residential status बिलकुल सही सर important है ये scope income determined on the basis of residential status income है exempted income सर इस chapter के अंदर जादा दिमाग मत लगा है ये सबसे last में करें तो निकल के overall ये हमारे पास आया सर कितने दिन में हो जाएगा मैं साथ के साथ chapter भी लिख दूँ क्या क्या बना सर इसके अंदर mainly assessment year number 2 previous year number 3 person number 4 residential status और एक agriculture income बहुत छोटा सा chapter agriculture income ये पूरी theory की वीडियो भी है एक है agriculture income सर ये हमारे बने हैं total इसके अंदर सर कितना time लगेगा इसको करने में सिर्फ one day अगर मैं बोलू assessment year, previous year और person hardly 2 गंटे खतम दो गंटे में definition है तो एक एक और वो definition जो समझो गए न तो याद भी नहीं करना समझते समझते मेरी वीडियो के अंदर याद हो जाएंगी आपको इसके बाद residential status में हाँ ले सकते हो तीन से चार गंटे और तीन से चार गंटे consistency देखेंगे तो चप्टर खतम आपको कुछ करने की जूरत नहीं है और agriculture हालाकि ये YouTube पे उपर सारी वीडियो मेरी available है आप जाएंगे तो आप देख सकते हैं चप्टर का लेकिन मैंने चप्टर का नाम बदला हुआ है सर एक basic concept के नाम से डाल दिया ह और एक residential status के अंदर डाल दिया है तो basic concept और residential status जो मैंने डाला हूँ unit 1 खतम हो जाएगा सर इसमें से exam में कितने marks का आएगा question आपके 10 marks का 10 number का पूछा जाएगा इसमें से 10 से 15 number का weightage हो सकता है देखो ये सारी बाते जो मैं कर रहा हूँ आपके साथ experience काफे time से मैं 10 year भी लिख रहा हूँ आपके जो solution है सिवदास के 10 year और इनको करने के लिए मैं strategy बताऊँगा सर आपको सिवदास का 10 year लेना है बाकि 10 year के अंदर error है सिवदास का 10 year आपको लेना है तर कहां से nearby shop से मिल जाएगा आपको नहीं मिलता मैं contact number भी दे देता हूँ आप directly courier करके मंगवा सकते हैं मैं sales head का number दे देता हूँ वहाँ पर सर सेज Mr. Greece जी है ये 70111 47630 आप मेरा नाम ले सकते हैं वैसे जो वो बहुत अच्छे genuine person है उनको जो होगा वो कर देंगे और बस एक मेरे नाम लेने का एक benefit हो जागा सर fastest deliver करवा दीजिए जो डेली के अंदर नहीं है डेली के बाहर जो डेली के अंदर है मैं यही कहूंगा nearby swap पर जाईए हर bookstore पर अविलेबल है कौन सा लेना है सर नए वाला लेना है उस पर मेरी photo बनी हो गई चलिए सर तो यानि one day में यह खतम हो गया number two unit number two unit की अगर हम बात करें ना तो number two unit के अंदर आपके different heads दे रखा है basically दो chapter है income from salary और income from house property सर इस unit two को ऐसा नहीं हमें बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना चाहिए कि पहले unit one कर रहा है तो आप unit two को खतम ही कर ले सबसे पहले आप करेंगे income from house property सर वन डे वन डे कैसे सर इसके अंदर छोटे छोटे concept है कुछ theory के बार्ट है theory के पार्ट जो आएंगे deemed ownership आएगा GAB NAB standard deduction सबसे main interest यह करना हो काम सबसे main interest यह करना हो अब देख लीजिए सामने की बना है इसके बाद सर इसके अंदर यह unit अभी मैंने left कर छोड़ा हुआ है अभी नहीं सर कितने marks का आएगा one day ten marks का देखें दो दिन हमारे चले गए बीस तंबर पर sincerely पढ़ेंगे तो आप carry forward मत करें कि next semester में जाएगा सर computation income different heads 2 सर एक हमारा PGVB है business from house prof सर आप अपने senior से जब पूछेंगे ना तो बलेंगा यह PGVB बहुत बड़ा chapter है लेकिन मैं exam के point of view से बात करूँ सर B.com program की बात करूँ में इसमें से question नहीं पूछा जाता इसमें से सिर्फ एक ही section आता है section 32 that is depreciation कितना time लगना है दो घंटे एक्सपर्ट हो जाओगे टू आर्स में जो वीडियो मैं डालूँगा जो application के अंदर तो डाली हुई है YouTube पे अभी डला नहीं है YouTube पे डाल दूँगा house property YouTube पे पूरा डल गया है तो ये करेंगे इसके बाद सर capital gain सर इसके बाद capital gain को choose कर लेंगे आप capital gain के अंदर सर आपका ये थोड़ा सा बड़ा चप्टर है फिर मैं one and half days मान लूँ इसको तो सर कितने दिन हो गए 10 दिन का plan लेकर आ रहा हूं मैं तो देखे एक दिन दो दिन और आप मान लीजिए इन दोनों को मिला के दो दिन यानि चार दिन हमारे खतम हो गए सर इसमें से कितने नंबर का question आएगा सर 10 marks का इसमें से आने वाला है 10 नंबर का इसमें से और 6 नंब था रेगलर वाले बच्चों का भी पेपर अभी 26 को वो भी यही strategy follow कर सकते हैं वो तो revise करेंगे तो इसी basis पर ही revise करिएगा आप भी चलिए सर इसके बाद अब आ जाते हैं देखिए हमारे चार दिन के अंदर ये unit खतम हो जाता है अगले unit पे चलते हैं सर 10 दिन तो बहुत हैं आप करने वाले बनो कराने वाले मैं हूँ अगला unit है हमारा fourth ये unit नंबर थोड़ा आगे पीछे हो गया है एक दो तीम और ये unit number four है सर unit number four इसमें कहता है computation total individual and firm and text liability ये है unit four उपर नीचे होगे थोड़ा सा वही थोड़ा सा देख रहा था तो अब आजाते है unit number four पे उपर नीचे होगे ठीक है सर total income computation of income for other person इसको ना हम जानते है clubbing इसका नाम है clubbing of income कई बार नाम भी ना ऐसे होते हैं slivers के अंदर के बच्चा परिशान रहता है इसके बाद अगला point कहता है aggregation of the income set of and carry forward ये है set of and carry forward वो तो mention ही है इसके बाद सर एक है deduction ठीक है rebate वगेरा छोड़िये ये सब exam में नहीं पूछा जाएगा एक ये यानि overall मैं इसके अंदर तीन चप्टर बोलूँ एक है clubbing नमबर दो पे है set of और नमबर तीन पे है deduction सर कितने छे नमबर छे नमबर और छे नमबर अठारा नमबर ऐसे paper आएगा सर कितने दिन में होगा one day enough है one day मैं अभी सरफ syllabus बता रहा हूँ एक मैं सभी के theory भी लेके आऊँगा भी बहुत जल्दी one day deduction में सर छोटे छोटे से parts है जो थोड़ा सा memorize रखना है आपने वो part है clubbing में कुछ है ही नहीं सर बहुत बच्चा जैसा है बस आपको जो वीडियो में YouTube पे भी upload नहीं हुआ यह करेंगे सर आप यानि कितने दिन हो गए सर आप days भी count करिए तो यहाँ पर चार दिन हो चुके थे हमारे चार के बाद हमारा पांच दिन हो गया है अब बात करते हैं इसमें से क्या आएगा सर अब प्रोग्राम वाले बच्चे computation of total income of the firm टेक्स liability, individual firm, preparation of return, income tax filing, return, manual, offline, online, TDS वगेरा तो आप तो unit number 5 को बाइकॉट ही करें unit number 5 को क्या करते हैं? बाइकॉट बहुत minimal chances, बहुत minimum chances होता है इस unit से कुछ पूछा जाए यह regular वाले बच्चों के पूछा जाता है, especially actual में तो नहीं पूछा जाता है कहता है individual का total income, सर वैसे निकाल लेंगे है total income, एक दो सवाल कर लेंगे ऐसे चिसके लिए कोई special time और दिमाग के अंदर बोजनी डालना कि आर एक unit तो रहता है पता नहीं इसमें क्या क्या है income tax return वगएरा, तो यह तो दिमाग से निकाल दो तो as a past experience मैं आपको बोलूँगा, आपके paper में सिर्फ 4 unit है अब सर हमारे 5 दिन में खतम हो गए, अब हमारा बचता है एक जो की है salary सर इस salary के अंदर आप 3 दिन दे तब यस से दें इसमें से, ये question 15 का fix आएगा 15 का आएगा fix, जैसे 10 अब 20, 20 और 16 कितने हो गए थे, 36, 36 और 15 50 मान लो, 50 और ये 18 हो गए हमारे, कितने हो गए, 68 और कुछ आगे पीछे से number होंगे, 57 number का हम कुछ कह नहीं सकते के paper कहां से बनके आने वाला है, तो सर ये है हमारा total, exam strategy की बात करें, इस तरहीके से हमारा total है अब सर कुछ बच्चों का कहना है कि सर वीडियो इतनी सारी है, वो कैसे देखें, उनका एक ही provision है, मैं हर बार कहता हूँ वीडियो के अंदर, मैं simple सी बात करूँ, तो YouTube पे अगर पूछ रहे हैं आप, तो YouTube पे सर बिलकुल free है, बिलकुल free है कोई कॉस्ट नी और सारी classes, all classes नहीं डली, लेकिन डलेंगी, मैं आप सभी को promise करता हूँ SOL वाले बच्चे जितने हैं कि मैं सारी classes upload करूँगा, लेकिन आपके मन चाहे time पे ना होके लेकिन exam से पहले upload होगा, definitely होगा, daily basis पे कर रहा हूँ, क्योंकि इसको convert भी करना पड़ता है, then upload करना पड़ता है, ठीक है कुछ बच्चे YouTube पे देख रहे होंगे, वहाँ पे अभी जो price हो रहा है ना, वो size 699 का ऐसे YouTube पे लिखा हुआ है सिर्फ 10 दिन का है, मैंने सोचा भाई, जो बच्चे नहीं कर पाएं, hope बिल्कुल खतम कर चुँगा है, के sir नहीं होगा मैं उन student को कहुँगा, सिर्फ 399 का है, sir इसका फाइदा क्या होगा, 399 आपका payment जरूर है सबसे पहले, अगर आप exam के अंदर pass नहीं होंगे, इस strategy को follow करते हुए, अगर नहीं होते तो मैं guarantee लेता हूँ, अगले semester में free में पढ़ाऊँगा, आप सिर्फ बोल देजीए, sir हमने classes लेती और pass नहीं हो, मैं guarantee लेता हूँ, मैं free में पढ़ाऊँगा, अगले semester में लेकिन follow करना है उसी के एसाब से, ठीक है, दूसरी बात, sir यहाँ पर जो video है, वो video number काफी है, लेकिन मैंने video के उपर क्या लगा दिये है, sir, star लगा दिये है, तो जो बच्चा unit wise खतम करना चाहता है, अगर मैं unit wise की ही बात करूँ ना, तो जो बच्चा सोच रहा है यार, sir ने तो ये कहा है, ये, setup and carry forward, ये वाला unit किसी से काम का नहीं है, ये पहले निप्टा सकते हो, number one पे, sir, number, पहले सबसे number one पे तो इसी को रखें, sir, number two पे आपके पास option है कि ये वाला unit उठाएं या ये वाला unit उठाएं, ठीक है न, number two पे, तो वैसे तो unit wise चल लें, otherwise आप इस पे भी चल सकते है ये unit को मैंने काटी दिया है, तो sir, total video जो है न, वो काफी सारी video है, लेकिन मैंने क्या करा, star बना दिया है, जैसे salary की total 38 classes है, YouTube पे डली वी 38, यहाँ पे आपका hardly 15 classes में हो जाएगा, hardly 15 classes में, आपके deduction के डलेंगे मान के चलते हैं, YouTube के काफी सारी classes, या फिर आप house property की 15, 16, मेरे यह आपका न, 10 दिन exam, अगर मैं बोलू कि बच्चों नहीं, अच्छे से पढ़ो, मन लगा के पढ़ाई करो, आगे काम आएगा, तो नहीं सर, अभी आपका target स्रिफ और स्रिफ एक ही target है, that is कि how to crack exam, बस, किसी भी, either hook और cook, कैसे भी आपका, आपके बस exam clear करना, यह target है, तो मैं जो पढ़ाऊँगा, जो मैं strategy बताऊँगा, सिर्फ exam oriented, और वो questions भी exam oriented हूँगे, theory के उपर, जितने भी theory, tension मत लीजी है, theory की video आज application पे डल जाएंगी, आज की class में, इसके बाद बागी के other days पे डलेगी, तो बिलकुल भी आपको tension नहीं लेना, तो उसके हिसाब से लेक बता की बात नहीं है, जो बच्चे अभी इसको देखते हैं, मैं उनको suggest करूँगा, application पे ले ले, मैंने price बताए 399 का, जो आपका contact number किस से आपको बात करना है, सारा मैं ping भी कर दूँगा, comment में, और जो link है, whatsapp number, description के अंदर मैं अभी डालने जा रहा हूँ, आप लोगों की बहुत beneficial रहने वाला है, तो guaranteed आप pass हो जाएंगे, paper का pattern कैसे आएगा, मैं दो दिन पहले exam से discuss करूँगा, किस topic से क्या-क्या pattern आने वाला है, बाकि regular वालों का पहले है, तो regular वालों का तो मैं पहले कर लूँगा, non वालों का, तो उसके इसाब से भी idea लग जाएगा, तो hopefully काफी help मिलेगी, और आपको हिम्मत बिल्कुल भी नहीं हार ना, मैं आपके साथ हूँ, आप पढ़िये, मैं daily basis पे आपको strategy और task भी दे दूँआ के सर, आज ये chapter हो जाना चाहिए, आज ये chapter हो जाना चाहिए, doubt के लिए अलग से session team, यहाँ पर क्या फरक है सर, कुछ के भी जितने भी चीज़े हैं, पहले आपको मिल जाता है, फिर YouTube पे जाता है, बाकी कोई फरक नहीं है, कोई बच्चा अगर बोले ना, के सर, हमने YouTube पे भी वही है, यहाँ भी वही है, same, तो हमने course क्यों लिया, तो मैं उन बच्चों को कहूँगा, कि आप प्लीज course में buy न के अंदर, ठीक है, प्राइस भी मैंने बता दिया, सारी चीज़े बता दिया, hopefully आपको समझ में आया होगा, thank you so much, मिलते हैं इसी तरीके से next plan के साथ, और यह जादा से जादा beneficial, सभी बच्चे उठा सकते हैं इस benefit का, honors वाले बच्चों के अंदर यह वाला applicable नहीं होगा, कु झादा में आपको सम departments एकता होगा, कि क्र पिक्चों के अता हैं